The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education. आज हम बात करने वाले हैं gestational diabetes के बारे में। क्या होता है ये, क्यों होता है ये, अगर आपको है तो आपको करना क्या है। मतलब ऐसी शुगर लेवल जिनकी pregnancy में बढ़ जाती है, diabetes हो जाती है, शुगर लेवल diabetes pregnancy में बढ़ने वाला gestational high blood sugar that starts in the first, which is first diagnosed during pregnancy. Pregnancy के दौरान होने वाला diabetes gestational diabetes है। तो ठीक है भाई, अच्छी बात है gestational diabetes. अब gestational diabetes का क्या इशू है, उसके क्या, उसका क्या लॉजिक है, उसमें क्यों ऐसा होता है, क्या होता है, कॉज क्या है, उसका ट्रीटमेंट क्या है, क्या वो आगे तक रहेगा, क्या वो परमानेंट है, क्या है क्या नहीं है, सब बताएंगे आज आपको। अब होता क्यों है पहले समझ लेते हैं। देखिए, pregnancy में फीमेल्स हैं, फीमेल के अंदर हार्मोन्स का बहुत इंपॉर्टेंस है, pregnancy में हार्मोन्स होते ही हैं। अब pregnancy में क्या होता है, जो pregnancy के हार्मोन्स प्रोजेस्टेरोन और बाकी सारे हार्मोन्स हैं, वो pregnancy के हार्मोन्स एक्चुअली insulin की एक्टिविटी को ब्लॉक कर सकते हैं। So they can actually reduce the activity of insulin in your body. Because of that glucose level, blood sugar level आपका बढ़ सकता है। और ये बहुत ज़्यादा रिस्क होता है अगर आप 25 साल की उम्र के बाद प्रेग्नेंट हो रहे हो, पहली बात। नंबर दो, अगर आप मतलब हाई एज pregnancy की, है ना, आजकल तो यही होता है सब जगह पे, 25 के पहले तो कोई शादी नहीं करता आजकल, है कि नहीं। आ, फिर अगर आप मान लीजिए कुछ प्रकार के एथनिक ग्रुप्स होते हैं, जैसे आ, अगर native American, Asian, Pacific Islander, Latino, African American, ऐसे स्पेसिफिक लोगों में ज़्यादा देखा जाता है ये। और अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री है diabetes की, मदर फादर किसी को diabetes है, अगर आपका बेबी का वजन बहुत ज़्यादा बड़ा है, मान लीजिए 4 किलो पहले आपने मान लीजिए दे रखे हैं बर्थ, या आपका ऑलरेडी 4 किलो का बड़ा कोई बर्थ डिफेक्ट है, किसी बच्चे में बर्थ डिफेक्ट है या बच्चा बहुत बड़ा है, अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई रहता है, आपका अम्नियोटिक फ्लूइड जो बच्चे के आसपास पानी होता है बहुत ही ज़्यादा है, या फिर आपका अनएक्सप्लेन्ड मिसकैरेज हो चुका है पहले, स्टिल बर्थ हो चुका है, तो आपके शुगर लेवल बढ़ने के चांसेस है। या फिर अगर आप pregnancy में आपका वज़न ही बहुत ज़्यादा है, बहुत ओवरवेट हो तो, और या फिर यू, अ, बहुत ही ज़्यादा वेट गेन कर लिया है pregnancy के दौरान, या फिर आपको पॉलीसिस्टिक ओवरियन डिजीज हो, पॉलीसिस्टिक ओवरियन सिंड्रोम, उसमें भी ऐसा होता है। तो अगर आपका pregnancy में आपका शुगर लेवल बढ़ेगा तो उससे क्या होगा, उसका क्या लेना देना। मोस्ट ऑफ द टाइम उसमें कोई सिम्टम नहीं होते, कोई दिक्कत नहीं होती, मगर आ, कुछ लोगों को ये माइल्ड सिम्टम्स हो सकते हैं। ज़्यादातर लोगों में ऐसी प्री नेटल स्क्रीनिंग में पकड़ में आता है तुम्हारी तो शुगर ज़्यादा है, अरे ये कैसा। फिर प्री नेटल स्क्रीनिंग में नहीं भी आया तो सिम्टम क्या आ सकते हैं, माइल्ड सिम्टम, ज़्यादा शुगर होगी, हमने आपको बताया है शुगर ज़्यादा होती है तो शुगर को डाइल्यूट करने के लिए पानी की प्यास ज़्यादा लगती है, पेशाब से निकालने के लिए ज़्यादा यूरिन ज़्यादा आता है, पॉलीयूरिया, पॉलीफेजिया, पॉलीडिप्सिया, भूख ज़्यादा लगती है, शेकीनेस होता है, दे कैन बी प्रेजेंट। और ब्लर्ड विजन हो सकता है, कमज़ोरी हो सकती है जैसे मैंने कहा, और फ्रीक्वेंट इन्फेक्शंस होने के चांसेस होते हैं बिकॉज शुगर ज़्यादा, right. Increase thirst, increase urination, increase hunger, increase fatigue, blurred vision, infections, right. तो इसको ठीक करने, इसको चेक करने के लिए एज एट साइड हम ग्लूकोज लेवल, शुगर लेवल चेक कर सकते हैं, उसमें ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट भी कर सकते हैं टू चेक फॉर ऐसी कंडीशंस, प्रॉब्लम तो नहीं है। तो वैसे तो हर प्रेग्नेंट लेडी को OGT, जिसको ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट बोलते हैं, वो करना पड़ता है, बाय करना चाहिए 24 से 28 हफ्ते पे, 24 से 28 हफ्ते के बीच में, to look for gestational diabetes. जिनको रिस्क ज़्यादा है वो उसको पहले कर सकते हैं, 24 हफ्ते से पहले। तो एक बार diabetes अगर पता चल गया कि आपको Gestational Diabetes है तो आपका रेगुलर घर पे fasting sugar, post meal sugar जो भी मॉनिटर करना है वो मॉनिटर करते हैं। Fasting is more important, right. तो मोस्ट कॉमन वे इज योर जो आप खुद से करते हो, फिंगर प्रिकिंग वाला ट्रीटमेंट। भाई देखो, first of all the treatment is कि आपका शुगर लेवल्स जो है लिमिट में रहे, कंट्रोल में रहे। तो and second limit is to watch your baby, to observe, to observe, to observe your baby. Baby में ठीक है, फीटल मॉनिटरिंग रेगुलर होता रहेगा उनके साइज के लिए, बच्चे का हेल्थ, बच्चे की growth, right. Then there is very simple non stress test, N S T, non stress test, painless test है जो आपके लिए, आपके बेबी के लिए एक मशीन है जो, जो, जो सुन लेती है आपके बेबी की हार्ट बीट, डिस्प्ले करती है, आपको बता देगी पेट के ऊपर लगाने से कि हार्ट बीट कैसे चल रही है। इसको पहले आप you can, you can, you can use it to check non stress test, बच्चा ठीक है कि नहीं है। ये कि कंपैरिजन दे सकती है बच्चे के हार्ट बीट के पैटर्न का, उनके मूवमेंट के हिसाब से कि बच्चा सही, सही काम कर रहा है, बच्चा सही चल रहा है, ग्रोथ हो रहा है या नहीं, कोई इशू तो नहीं है। देन सेकेंड ट्रीटमेंट, जो पहला ट्रीटमेंट है, second part of treatment is diet and exercise. Healthy food खाना है, आज से कोई ऐसा नहीं है भरी भरी आइसक्रीम्स और ये मीठे मीठे गुलाब जामुन, रसगुल्ले, उल्टे सीधी चीज़ें नहीं खाएंगे। नॉर्मल हेल्दी फूड खाएंगे, घर का पका हुआ, एक्टिव रहने की कोशिश करेंगे। बेस्ट वे यही है to improve diet is to eat a very healthy diet. And you should know भाई कि जो पढ़ रहे हो उसका लेबल कैसे पढ़ना है, लेबल पढ़िए, जो भी ऐसे बाहर से खरीदिए तो कम ही खाइए प्रोसेस फूड, फिर भी आप जो भी बाहर से खरीद के खाते हैं उसमें लेबल है, लेबल पढ़ के खाइए कि उसमें शुगर कितना है, कार्ब्स कितना है, फैट कितना है, राइट, और बाकी चीज़ें कितना है। फैट एंड प्रोटीन मॉडरेटली खाइए और कार्ब्स जो है जैसे वो हेल्दी कार्ब्स लीजिए, जैसे फ्रूट्स है, वेजिटेबल्स है, कॉम्प्लेक्स कार्ब्स हो गया जैसे कि आपका होल व्हीट, के जो रोटी आती है, वैसी चीज़ें, जैसे sugar, soft drink, cold drink, juices, ये सब चीज़ें ना खाइए, कम खाइए, बंद कर दीजिए, राइट। अपने डॉक्टर से बात करिए, फिजिकल एक्टिविटी आप कितना कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर कंडीशन, जो भी आप कर सकते हैं, ब्रिस्क वॉक, स्विमिंग, जो भी आप कुछ एलिप्टिकल एक्सरसाइज, जो भी आपके डॉक्टर अलाउ करें pregnancy में, वो आप करें, ठीक है। Diet and exercise is one of the best way to control sugars. उसके बावजूद अगर नहीं होता है देन मेडिसिन, मेडिसिन की बारी तब आती है। देयर इज़ अ रिस्क कि अगर आपका ब्लड शुगर लेवल इतना ज़्यादा है कि आपके बच्चे को दिक्कत हो रही है, बर्थ इंजरी हो रही है, बेबी बढ़ता जा रहा है, तब आपको हो सकता है जल्दी डिलीवरी की बात करें सी सेक्शन पे, और डिलीवरी सेफ इतना बड़ा हो जाए कि वो तो नीचे आ ही नहीं सकता नॉर्मली, फिर उसको सी सेक्शन करना पड़ेगा, ठीक है। और बेबी के केस में उसको हाइपोग्लाइसीमिया होता है, ठीक है, तो उस केस में आप, आपके केस, आपके, आपके केस में पहले कुछ दिन जब बच्चा पैदा होता है उसके केस में उसको आइसो हाइपोग्लाइसीमिया यानी उसकी शुगर लेवल लो होने के चांसेस हैं, तो इसलिए उसको पहले कुछ दिन हो सकता है नियोनेटल आईसीयू में थोड़े दिन के लिए रखा जाए, ऑब्जर्वेशन के लिए, मॉनिटरिंग के लिए। मदर, मदर को आ, जिनकी बीपी भी हाई है, शुगर भी हाई है, उनकी डिलीवरी फिर जल्दी करनी पड़ सकती है। डिलीवरी के बाद आपका कई लोगों का ब्लड शुगर लेवल, क्योंकि हार्मोन्स वापस आ जाते हैं तो ब्लड शुगर लेवल वापस आ जाता है नॉर्मल पे, फिर भी आपको क्लोजली चेक करते रहना है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने डाइट में, लाइफस्टाइल में करेक्शन नहीं किया, उनका शुगर वैसा ही रह सकता है। सो अगर आपको गलती से Gestational Diabetes हो जाता है तो अपनी डाइट और लाइफस्टाइल को करेक्ट करिए, अपने वज़न को कम करने की कोशिश करिए pregnancy के बाद, और अपना अगर आपको पता ही नहीं है तो आपकी pregnancy चल रही है तो 24 से 28वें हफ्ते के बीच में O G T, oral glucose tolerance test नामक टेस्ट कराइए और अल्टीमेटली अपने गायनेकोलॉजिस्ट से बात करिए। This is all, thank you so much. This is about gestational diabetes. Please share this video as much as you can and please keep sharing. This is Dr. Paramjeet signing off. Stay connected, stay healthy.